जय हिंद। देखिए, रूस और यूक्रेन की लड़ाई को लगभग दो साल पूरे होने जा रहे हैं, ये फरवरी में इसका दो साल हो जाएगा। अभी जिस एरिया में रूस एंट्री कर चुका था यूक्रेन में, वहां से जब वो लौट रहा है ना, तो अपने पूरे रास्ते में माइंस बिछाते जा रहा है। और ये माइंस दो तरह के, एंटी पर्सनल और एंटी टैंक। एंटी पर्सनल पे थोड़ा सा वेट आता है एक आदमी का तो ब्लास्ट कर जाता है, और एंटी टैंक में ज्यादा वेट आता है, उस वजह से वो ज्यादा ब्लास्ट करता है और बड़े व्हीकल्स को तबाह करता है, उस पर कई टन का लोड आता है। तो अभी यूक्रेन के लोगों को, यूक्रेन के सोल्जर्स को ना माइंस हटाने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। रीजन क्या है, तो कहीं कहीं फेंक के चला गया, और अगर नहीं हटाया जाएगा तो कई सालों तक होते हैं। आप सोचिए कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के खत्म हुए अभी सत्तर साल हो गए हैं यहाँ पर। उस समय के भी कुछ कुछ माइंस हैं जो अभी भी फटते हैं वहां पे, क्योंकि वो ब्लास्ट नहीं हुए थे, इधर कभी कभी फट जाते हैं वहां पे, तो इतना ज्यादा तबाही हो जाता है। अमेरिका जब वियतनाम से गया था तो वहां पे भी कई सारे बम बारूद बाद तक में फट रहे थे यहाँ पर। इतना लंबा ये सब का सेल्फ लाइफ होता है। बारूद है यहाँ पे कभी भी ब्लास्ट हो सकता है, जितना समय बीतेगा बहुत कमजोर पड़ते जाते हैं। और इसी बीच यूक्रेन और रूस की लड़ाई में रसिया ने अमेरिका को धमकी देने के लिए, अमेरिका को एक लेसन देने के लिए, अभी उसके ऊपर एक प्रेशर बनाने के लिए एक नए मिसाइल का परीक्षण किया। और ये नया मिसाइल पानी के अंदर से मारता है, पता ही नहीं है, हिडन टारगेट है ये, साइलेंट किलर कहा जाता है पनडुब्बी को। पनडुब्बी के अंदर से ये ballistic missile को मारा है। अब ये ballistic missile कैसे काम करती है इसको समझते हैं। ये ballistic missile यूक्रेन के लिए है नहीं, यूक्रेन के लिए तो छोटी मिसाइलों की जरूरत है जो कम दूरी तक जाती है और थोड़ी तबाही मचाती है, उसे टैक्टिकल मिसाइल कहते हैं। तो यूक्रेन के लिए तो टैक्टिकल मिसाइल ही बहुत है, लेकिन जो लॉन्ग दूरी तक जाती है और हैवी तबाही मचाती है उसे कहते हैं स्ट्रेटेजिक मिसाइल। तो रशिया ने अभी स्ट्रेटेजिक मिसाइल का परीक्षण किया, और जो कि पनडुब्बी के अंदर से, देखिए ये जो पनडुब्बी है ये बड़ा शांत दिखती है, इसको साइलेंट किलर कहा जाता है। ये बंदरगाह पे लाया जाता है, ये बबल्स लगाए जाते हैं ताकि ये बंदरगाह से टकराए नहीं, जिससे कि इसके स्ट्रक्चरल डैमेज हो जाए। तो यहाँ लाया जाता है बंदरगाह पे, ये पानी के अंदर चली जाती है। अभी तो ये किनारे पे है इसलिए ये बाहर दिख रही है। इसके ऊपर रबर की कोटिंग की जाती है, जिस वजह से इसके अंदर का वाइब्रेशन पता नहीं चलता है और सोनार के अंदर ये डिटेक्ट नहीं हो पाती है। और जब ये इसको बंदरगाह से दूर ले जाना होता है तो टग बोट से टग बोट से इसे ढकेल के गहरे पानी में ले जाया जाता है। ये टग बोट्स बहुत ज़रूरी होते हैं, कितने भी बड़ी जहाज हो जाए, चाहे टाइटेनिक हो या भारत का विक्रमादित्य, विक्रांत, जो भी युद्धक जहाज हो जाए, उनको टग बोट्स ही बंदरगाह तक खींच के लाते हैं और बंदरगाह से भी बाहर करने का काम यही छोटे वाले टग बोट्स करते हैं। बड़े पावरफुल होते हैं, ये ढकेल के लेके चले जाते हैं, फिर गहरे पानी में ही आगे चले जाते हैं। तो ये सबमरीन जो होते हैं साइलेंट किलर है, ये पानी के अंदर चली जाएगी और पता ही नहीं चलेगा, और पानी के अंदर जाने के बाद ये मिसाइल को फायर कर देगी। ये पनडुब्बी जो है तो पूरा पानी के अंदर चली गई और इसके अंदर से ये मिसाइल फायर कर देगी ऊपर से, और ये अचानक पता ही नहीं चलेगा कहाँ गया। इसका स्ट्रक्चर काफी कॉम्प्लिकेटेड होता है पनडुब्बी का। आगे का पोर्शन तो मेनली इसका केवल एमुनेशन के लिए यूज होता है। यहाँ पर यहाँ ऊपर की ओर ये वर्टिकल्स मिसाइलें होती हैं निकलने के लिए, आगे से इसके अंदर टॉर्पीडो लगे होते हैं। टॉर्पीडो क्या होता है, अंदर अंदर किसी दूसरी पनडुब्बी को मारना है तो टॉर्पीडो, या अंदर से किसी पानी वाली जहाज को मारना है तो टॉर्पीडो। लेकिन टॉर्पीडो ग्राउंड अटैक नहीं कर पाता है।
इसलिए ग्राउंड अटैक करने के लिए, जैसे पानी के अंदर किसी देश के ऊपर हमला करना है तो उसके लिए आपको मिसाइल की ज़रूरत होती है। तो वर्टिकल लॉन्च के लिए मिसाइल, सामने के लिए यूज़ कर देते हैं टॉर्पीडो। कई बार टॉर्पीडो के लिए पीछे से भी स्पेस दिए रहते हैं टॉर्पीडो के लिए अलग अलग जगह से फायर करने के लिए। अब अलग अलग जगह पे यहाँ पे यूजेज होते हैं इसके। पनडुब्बी का स्ट्रक्चर काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है पनडुब्बी का। बेसिकली ये आगे का एरिया हो गया टॉर्पीडो के लिए, ऊपर वाला ये मिसाइल के लिए हो गया, battery system, accommodation system, command centre, APU centre, अलग अलग चीज़ें होती हैं। पूरी पनडुब्बी की संरचना काफ़ी जटिल होती है और बड़े साइज की पनडुब्बी पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा रसिया बनाता है। उसकी पनडुब्बी बहुत बड़ी साइज की होती है, जिस वजह से उसमें बहुत ज़्यादा साइज के मिसाइलें आ जाती हैं। ये पनडुब्बी जो दिखने में शरीफ होती है, इसके आगे का एरिया में पूरा मिसाइल ऐसे भरे रहते हैं सब। यहाँ पे आप देखिए पनडुब्बी के आगे का ये हैच खुल जाता है और इसी में से अंदर से मिसाइल निकलती हैं सब। यहाँ पे ये पानी के अंदर चला जाएगा, अभी तो इसमें पानी घुस जाएगा। यहाँ पे इसके अंदर हैच होता है। यहाँ देखिए कितना हैच बना हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हमको तो आठ दिख रहा है, आठ इधर है, आठ इधर है, यानी सोलह ballistic missile मार सकता है यहाँ पे। और हर ballistic missile में परमाणु बम आप यूज कर सकते हैं। ballistic missile बेसिकली परमाणु बम के लिए होती है। तो सोचिए इतना ज़्यादा ये पावरफुल होता है। जब इसमें से मिसाइल निकलता है तो पानी इसके अंदर नहीं घुस पाता है, क्योंकि ये पानी के अंदर चली जाती है। मिसाइल निकलने से पहले इसके अंदर स्टीम भाप छोड़ा जाता है, जो प्रेशर से पानी को आने ही नहीं देता। और तब तक यहाँ से मिसाइल चली जाती है, फिर ये हैच को बंद कर दिया जाता है और अंदर ही अंदर साइलेंट किलर बोला जाता है इन पनडुब्बियों को। अब ये इतना अंदर से फायर करेगा, पता ही नहीं चलेगा कहाँ है समुद्र के अंदर। और हिटलर की सेना की ये बहुत बड़ी ताकत थी यू बोट्स, उसने यू बोट्स बोला था यहाँ पर। तो ये नौसेना का एकदम रीढ़ कहा जाता है पनडुब्बी, किसी को भी पता ही नहीं चलेगा, अंदर अंदर रहेगा, ना रडार में आने वाला है ना किसी में। और परमाणु पनडुब्बी है तो बाहर भी नहीं निकलेगा। जैसे डीजल इलेक्ट्रॉनिक पनडुब्बी क्या होती है, वो बाहर निकल के अपना जनरेटर चालू करती है और उससे बैटरी चार्ज कर लेती है, और बैटरी चार्ज करना छः सात घंटे पानी के अंदर रहती है। लेकिन जब बैटरी डिस्चार्ज होता है तो जनरेटर ऑन करने के लिए उसे एयर की जरूरत होती है, उसके लिए वो पानी के सतह पे आता है और वहां डिटेक्ट हो जाता है। लेकिन परमाणु पनडुब्बी में ऐसा कुछ नहीं होता है, वो अंदर ही अंदर रहेगी और पता नहीं चलेगा, अंदर से अचानक से मिसाइल निकल के मार देगा। तो रसिया ने जो अभी मिसाइल परीक्षण किया है वो बुलावा मिसाइल का परीक्षण किया है। यह मिसाइल ballistic missile है और पानी के अंदर से ही फायर किया जा सकता है। ballistic missile जो है हमेशा लॉन्ग रेंज के लिए यूज होती है, लॉन्ग रेंज के लिए, और ये प्रोजेक्टाइल पे काम करेगा। एक बार ये अंतरिक्ष में चला जाएगा और वहां से अपने टारगेट को सेलेक्ट करने के बाद वापस आएगा। तो इस मिसाइल को अंतरिक्ष में जाना जरूरी होता है, स्पेस में जाके फिर आता है, एटमॉस्फेयर के ऊपर चला जाता है और उसके बाद आके ये हमला करता है। और ये कई पार्ट्स में होते हैं। देखिए इसका रेंज हमेशा ज़्यादा होगा, ये ज़्यादा तबाही मचाएगा, ज़्यादा दूर तक जाएगा, इसलिए इसे स्ट्रेटेजिक कहते हैं। अगर कम तबाही और थोड़ी दूर तक जाता है तो उसे हम टैक्टिकल कहते हैं। इसमें रॉकेट इंजन का यूज होता है। क्यों? क्योंकि जब ये एटमॉस्फेयर को छोड़ देगा तो यहाँ पर हवा खत्म, ऑक्सीजन खत्म। और आपको पता है कि किसी भी चीज़ को जलने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, तो इसके अंदर जो फ्यूल है वो तो जल ही नहीं पाएगा अंतरिक्ष में, क्योंकि वहाँ पे तो ऑक्सीजन ही नहीं है। तो इसलिए अपना एगो ऑक्सीजनों का सिलेंडर लेके जाता है और धधकाते रहता है, धधका हो यहाँ पे धधकाते रहता है। तो जो जहाज या जो इंस्ट्रूमेंट, जो भी मतलब इंजन अपना पर्सनल ऑक्सीजन का सिलेंडर लिया रहता है उसे कहते हैं रॉकेट इंजन, और जो बाहर से ऑक्सीजन सूंघता है इसे उसे कहते हैं जेट इंजन। तो जहाज में लगल रहता है जेट इंजन, हेलीकॉप्टर में जेट इंजन, वो बाहर से सूंघ लेता है ऑक्सीजन इसे, हो गया काम। ई अंतरिक्ष में चल गया, पता चला सूंघ नहीं पाएगा। अब हवाई जहाज लेके हम लोग अंतरिक्ष में जाइए नहीं सकते, हवाई जहाज तो चल जाएगा, मर जाएंगे बाकी लोग, क्योंकि जाने के बाद इंजन बंद हो जाएगा, जैसे ही एटमॉस्फेयर में इंटर करेगा बंद हो जाएगा इंजन, वहाँ पे दुर्घटना हो जाएगा। तो ये अपना ऑक्सीजन का एक अलग से टंकी लेके जाता है, तो वो हो गया रॉकेट इंजन का यूज होता है। और इसे कम्युनिकेशन के लिए सैटेलाइट की जरूरत पड़ती है, बिना सैटेलाइट के ballistic missile को गाइड नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये पृथ्वी के बड़े दूर तक हमला करते हैं सर। तो इसे क्या होता है कि कोई ना कोई सैटेलाइट चाहिए उसे टारगेट दिखाने वाला। अब जब ये वापस आता है तो अपने काइनेटिक एनर्जी और पृथ्वी के ग्रेविटेशन की वजह से बहुत तेजी से आता है। अब यहाँ पे क्या किया वैज्ञानिकों ने, दिमाग लगाया कि जब मिसाइल भेज ही रहे हैं तो इसके साथ इसके अंदर आठ दस ठो परमाणु बम रख दे, एक ठो यहाँ गिरा देते हैं, एक यहाँ गिरा देते हैं, एक यहाँ गिरा देते हैं, कुछ यहाँ गिरा देते हैं, तो हो गया एक ही से मल्टीपल टारगेट पर हमला किया जा सकता है। इसलिए ये ballistic missile बहुत खतरनाक होते हैं। भारत को जब बनाया गया परमाणु बम और ballistic missile, तो एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा कि ये शांति का हथियार है, क्योंकि जब तक ये हमारे पास रहेगा हम शांति से रहेंगे, ये लड़ाई का हथियार नहीं है। तो हकीकत बात है, नहीं तो आज हम लोग को भी मार देते सो यूक्रेन की तरफ पिटा जाते हैं, कभी गाजा का हाल हो गया रहता। आज कोई आए ना भारत को आंख दिखाए, पूरा गर्दा लगा के या निकाल लेगा आदमी यहाँ पे। तो भारत की सेना है ना उस तरह के मजबूत, ये सब मिसाइल वगैरह है सब, इसीलिए हम लोग भी सुरक्षित हैं। तो ये कई सारे मतलब टारगेट को एक साथ इंगेज कर सकता है, मल्टीपल टारगेट को। लेकिन मल्टीपल टारगेट के लिए मल्टीपल सैटेलाइट भी जरूरत होते हैं, क्योंकि अगर टारगेट दूर दूर है तो यहाँ तो रसिया के पास कोई सैटेलाइट की कमी नहीं है, ना ही भारत के पास सैटेलाइट की कमी है। तो ये टेक्नोलॉजी भारत के पास भी है, रसिया के पास भी है, और हम दोनों की टेक्नोलॉजी भी शेयर ही कर लेते हैं। तो अमेरिका के पास भी है ये टेक्नोलॉजी, लेकिन अमेरिका इससे काफ़ी डरा हुआ है इस चीज़ को लेकर। अमेरिका के लिए एक टेंशन बना हुआ है। अभी ये स्टार्टिंग फेज में है, और ये जब री एंट्री करती है तो इसके साथ ये इसकी रेंज जो है लगभग आठ हज़ार किलोमीटर है। अमेरिका का किसी भी कोना दुनिया के जगह पर ये जाके मार सकती है। मान के चलिए अगर किसी को आठ हज़ार से ज़्यादा मारना है, दस हज़ार, तो क्या दिक्कत है, पनडुब्बी पानी में उतरेगी, दो हज़ार किलोमीटर चल देगी, वहाँ जाके मार देगी। तो पानी तो पूरी दुनिया में फैला हुआ है, कहीं भी जाके मार सकती है। और इसके साथ छः पेलोड जा सकते हैं, छः छः परमाणु बम एक साथ ले जा सकता है। दो को मारा था जापान के हिरोशिमा नागासाकी में, जापान तबाह हो गए थे। तो अभी अमेरिका के लिए सरदर्द बनाया हुआ है यहाँ पर, क्योंकि ये पनडुब्बी कहीं भी जा सकती है, नहीं भी जाएगी तो यहीं से मार देगा किसी भी शहर पे, ज़्यादा उड़ेंगे तो यहाँ पर। अभी अमेरिका भी इंगेज हो चुका है, फंस गया है इसराइल और फिलिस्तीन में। यहाँ उसने दो दो ठो जंगी जहाज लगा रखा है भूमध्य सागर में और लाल सागर में लगा रखा है, क्योंकि लाल सागर से अगर हटेगा तो हैती विद्रोही इधर से चल चलेंगे यहाँ पर, हौती विद्रोही, और अगर भूमध्य सागर से हटेगा तो तुर्की और रसिया इसकी मदद करने के लिए चल देंगे। तो इसराइल की सपोर्ट के लिए अमेरिका वहाँ पे लगा के रखा है अपना जंगी बेड़ा। रसिया भी एक और प्रॉब्लम को फेस कर रहा है, रसिया के ऊपर प्रतिबंध लगा दिए गए जिस वजह से वो व्यापार नहीं कर पा रहा है, और जो उसके पहले से व्यापार हो चुके हैं जिसके डील साइन हो गए हैं उसके में भी पेमेंट में बहुत दिक्कत आ रहा है। रसिया के ऊपर बैन, एम्बार्गो और सैंक्शन तीनों तरह की समस्याओं को फेस कर रहा है। देखिए एम्बार्गो क्या होता है, किसी खास चीज को रोकने के लिए एम्बार्गो लगाया जाता है। जैसे मान के चलिए फिलिस्तीन और इसराइल के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, तो फिलिस्तीन की ओर से अरब कंट्री है, अगर अरब कंट्री ये कह दें कि वो ये इजराइल वगैरह मैटर पे कि अगर अरब कंट्री कह दे कि हम उन्हें पेट्रोल नहीं देंगे, मेनली वो केवल एक प्रोडक्ट या एक से दो प्रोडक्ट पे रोक लगाते हैं तो उसे एम्बार्गो कहते हैं। जैसे ऑयल एम्बार्गो ऐसे अरब कंट्री ने कर दिया था, हालांकि अभी उनमें इतना हिम्मत बचा नहीं है कि जो इसराइल के खिलाफ इतना बड़ा एक्शन वो ले पाएंगे। तो एम्बार्गो होता है तो <clears throat> किसी एक दो चीज पर रोक लगा देना उसे एम्बार्गो कहते हैं। पूरे कंप्लीट रोक देना उसे कहते हैं बैन लगा देना, कंप्लीट रोक दिया तो बैन, तो एम्बार्गो छोटा हो जाता है, बैन थोड़ा बड़ा होता है। सैंक्शन, सैंक्शन के कई रूप होते हैं, जैसे स्पोर्ट सैंक्शन लगा देना कि रूस रस रूस के खिलाड़ी नहीं आ पाएंगे, पॉलिटिशियन एम्बार सैंक्शन लगा देना, किसी राजनीतिक डिप्लोमेटिक को नहीं ले आना। तो सैंक्शन के कई रूप होते हैं, इस किसी भी तरह से हो सकता है, ट्रेड सैंक्शन हो सकता है, कई तरह के। तो रसिया क्या कर रहा है ना, अभी वो पेमेंट नहीं कर पा रहा है, और भारत ने रसिया से S four hundred missile system खरीदने की बात की थी, तो जिसमें रसिया को भारत ने हर एक पेमेंट कर दिया था डॉलर में, लेकिन दो स्क्वाड्रन की अभी पेमेंट बाकी थी। दो स्क्वाड्रन क्या होता है, एक स्क्वाड्रन में ए, एक स्क्वाड्रन में दो बैटरी होती है और हर एक बैटरी में हर एक बैटरी में चार ऐसे ट्रक होते हैं, एक दो तीन चार, ये चार मिलकर एक बैटरी बनाता है, और दो बैटरी मिला देंगे तो एक स्क्वाड्रन बनेगा, चार बैटरी मिलाएंगे तो दो स्क्वाड्रन बनता है। देखिए अलग अलग मिसाइल के लिए ना बैटरी और स्क्वाड्रन के नंबर अलग अलग होते हैं। अब जहाज के लिए स्क्वाड्रन की संख्या अलग हो जाती है, हेलीकॉप्टर में स्क्वाड्रन की संख्या अलग हो जाती है, S-400 में स्क्वाड्रन अलग हो सकता है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं कि फिक्स आप मान लेंगे कि नहीं एक स्क्वाड्रन में दो ये बैटरी हो गए, यहाँ पे वो डिपेंड करेगा कि मिसाइल की रेंज कितनी है, इफेक्टिवनेस कितना है। तो हमें अभी उसको दो स्क्वाड्रन की अभी भी पेमेंट देनी बाकी थी। रसिया कह रहा है कि हम रुपया में लेके क्या करेंगे, हमारे पास रुपया तो चलता नहीं है, डॉलर चाहिए होगा यहाँ पे इंटरनेशनल ट्रेड करने के लिए। तो इन दोनों ने क्या किया कि हम दो स्क्वाड्रन का पेमेंट के बदले में गोवा शिपयार्ड से रसिया ने कहा कि हमें चार ठो कार्गो शिप बन, चौबीस कार्गो शिप बना दीजिए, चार बोल दिए क्या, चौबीस कार्गो शिप चाहिए होगा, तो 24 कार्गो शिप की जरूरत है। तो भारत रसिया को 24 कार्गो शिप देगा और बदले में वो हमें S-400 की दो स्क्वाड्रन और दे देगा। हालांकि ये बस पेमेंट इशू है, तो एक तरह का कह दीजिए कि ये पेमेंट ना हो के एक्सचेंज हो गया। तो हम तो कहते हैं कि भारत सरकार को ऐसे व्यापार पे और अच्छा काम करना चाहिए कि हमारे यहाँ ये पेमेंट के देते तो सीधे कैश जाता। अब यहाँ रोजगार मिला, और देखिए रोजगार ही बड़ी बड़ी चीज़ नहीं होती है, जैसे जैसे हम चीज़ों को बनाते जाते हैं ना, हम अपडेट होते जाते हैं। चौबीस जहाज़ों को बनाएंगे तो शायद हमें कुछ अपडेशन आ जाए, हमें कुछ और नई टेक्नोलॉजी सीख जाए तो और बेहतर हो जाता है यहाँ पे। इसके अलावे भारत और रसिया को व्यापार करने में बहुत प्रॉब्लम आ रहा है, क्योंकि हम रसिया का रूबल लेके क्या करेंगे, हमारे इंडिया में उतना रूबल एक्सेप्टेबल ही नहीं है, और रसिया हमारा रुपया लेके क्या करेगा, उसके यहाँ एक्सेप्टेबल नहीं है। तो हमें एक कॉमन करेंसी चाहिए थी जो डॉलर था, बट अमेरिका ने डॉलर पे सैंक्शन लगा दिया, रोक लगा दिया यहाँ पे। तो हम क्या करें, तो हमारा व्यापार दुबई से भी अच्छा था और रसिया का भी दुबई से बहुत अच्छा है। तो दुबई का दिरहम, तो अभी हम दोनों व्यापार किस में करेंगे, दिरहम में, क्योंकि रूस दिरहम को लेके यूएई में भजा सकता है और हम लोग भी इसे कर सकते हैं यूएई के पास। तो हम दोनों के पास दिरहम अच्छा है और यूएई जो है इस सब मामले में बहुत बेहतरीन है, वो इस सब चीज़ों में व्यापार में सैंक्शन वगैरह में नहीं पड़ रहा है। तो ये दोनों के बीच का एक रास्ता निकाला गया। I hope आप सब समझे होंगे। आप सभी देशवासियों को Happy Diwali, दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। Happy Diwali, एकदम सब पूरे देश में खुशहाली आए दिवाली के अवसर पे। सारे लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं, पूरे देश वालों को हैप्पी हैप्पी Happy Diwali. मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।